राजनीति में जो गिरावट आ रही है उसका सबसे बड़ा कारण है कि party बॉसेस की क्रेसी पैदा हो रही है, इसलिए राजनीति में गिरावट आ रही है। इसलिए आंतरिक लोकतंत्र जब तक पार्टियों में नहीं होगा तब तक इस प्रकार की गिरावट आएगी।
जो वरिष्ठ लोग हैं भाजपा के अंदर या बड़े पदों पर भी हैं, वो अपने आप को असहाय महसूस करते हैं और जो सरकार का जो फंक्शनिंग है उसमें भी सत्ता का एकीकरण इतना हो चुका है कि मुख्यमंत्री के अलावा इस प्रदेश में और किसी की चलती नहीं है।
हमें लगता है कि party लाइन में सब लोग हैं, लेकिन धीरे धीरे कई बार आपस में बुद्धिजीवी वर्ग हैं, हर के अर्थ अलग अलग वो निकाल सकते हैं, वो आपस में चर्चाओं के माध्यम से वेवलेंथ समान होती जाती है, हम सब लोग मिलकर के आगे चलते हैं।
घनश्याम जी और BJP का मुख्यमंत्री का आपसी विवाद है। घनश्याम जी जो बातें कह रहे हैं उनको अपने party स्तर पे अपने हिसाब से करनी चाहिए। और कुल मिला के बात जो भी है, राजस्थान की जनता परेशान है। कोई भी वर्ग जो है अभी BJP की सरकार से, वसुंधरा जी से राजी नहीं है।
मैं जायसवाल साहब आपका रुख करना चाहता हूँ। जो तिवाड़ी जी की पीड़ा थी उसके बाद एक सवाल उठ रहा है, तिवाड़ी जी के गले की फांस BJP बन गई है या BJP के गले की फांस तिवाड़ी जी बन रहे
देखो जी, Bharatiya Janata Party के गले की फांस तो अब कार्यकर्ता बनेगा, क्योंकि कार्यकर्ता को इन्होंने नहीं, हाँ कार्यकर्ता है ना साहब, क्यों नहीं है?
हैं? तिवाड़ी जी भी कार्यकर्ता होंगे मेरे हिसाब से, मतलब BJP के गले की फांस है वो।
हाँ, वो सारे कार्यकर्ता, सभी कार्यकर्ता जिस प्रकार से नहीं, घनश्याम जी वैसा कार्यकर्ता तो कार्यकर्ता सारे ही गले की फांस बनेंगे Bharatiya Janata Party की।
नहीं, घनश्याम जी की बात कर रहा हूं मैं।
क्यों? क्योंकि इन्होंने विचारधारा खो दी है, इन्होंने विचार परिवार के विचार खो दिए हैं, मंदिर तोड़ना इनकी नीति बन गई है, गाया मारना इनकी नीति बन गई है।
आज तक घनश्याम जी party को जिता रहे थे, इस बार हरवाने में काम करेंगे, मतलब गले की फांस रोड़ा बनेगी।
नहीं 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 नहीं, मेरी बात सुनो, हम कभी भी दीनदयाल जी के विचारों को ना खत्म होने देंगे, ना दीनदयाल जी के विचारों को बदलने देंगे।
दोनों बातें कैसे होगी, दोनों बातें कैसे होगी, आप समझाइए।
चाहे से इसके लिए हमें कुछ भी करना पड़े, हम वो हर काम करेंगे। Bharatiya Janata Party दीनदयाल जी की है, ना कि इन लोगों की जो आज भ्रष्ट खाना खोल के बैठे हैं। बिल्कुल गलत विचारों को मार चुके हैं, विचारों को खत्म किया है इन्होंने। जिस हिसाब से ये काम हो रहा है ये बिल्कुल खत्म।
मैं आपकी बात को समझ पा रहा हूँ। दीनदयाल जी कहते थे कि party के मंच पर बोलना चाहिए, प्रदेश में नेतृत्व है, बात कीजिए जाकर, नहीं होती तो राष्ट्रीय नेतृत्व है, बात कीजिए।
साहब आप
आप अपनी बात सार्वजनिक मंच पर करते हैं। आ रहा हूँ मुकेश जी, आप ही के पास आऊंगा, जवाब लूंगा मैं।
पारिक साहब, मैं आपको आज बता दूं, नेतृत्व हो तो सही प्रदेश में कोई, प्रदेश में तो सीधा एक ही नेतृत्व है जो किसी से मंत्री से 4-4 घंटे बैठा की बात नहीं करता।
दिल्ली नहीं मिलते घनश्याम जी से।
क्या नेतृत्व है आपके?
दिल्ली की बात कीजिए, दिल्ली चले जाइए। मोदी जी तो सबके लिए विकास की बात कर रहे हैं, party के कार्यकर्ताओं के लिए करेंगे?
मोदी जी के पास, मोदी जी के पास घनश्याम जी भाई साहब गए हैं या जाना चाहिए, ये उनको सोचना है party के बारे में।
अब तक नहीं सोचा, मतलब नहीं सोचा।
लेकिन नहीं वो उनके वो गए होंगे, उन्होंने सोचा होगा इस विषय पे, लेकिन कार्यकर्ता की सोचना और विचार कर बात बोलना, मंच पर बोलना, खुले होके बोलना, यहां कोई सुनने वाला नहीं है, यहां कोई
ये कैसी बगावत है, मैं समझ नहीं पा रहा। अपने क्या मुकेश जी party में अब वरिष्ठ विधायकों को भी बोलने का मौका नहीं है?
नहीं, ऐसा नहीं है। माननीय
वो कह रहे हैं कि दिल्ली भी नहीं मिलते, जयपुर में नहीं सुनते।
घनश्याम जी तिवारी साहब party के वरिष्ठ नेता हैं और जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं बचपन से
वो सुन रहा था बीरू सिंह जी जो बोल रहे थे, उनके लिए वरिष्ठ नेताओं के लिए क्या मायने होता है।
नहीं, मैं आपसे जो निवेदन कर रहा हूँ कि मैं बचपन से
एक पूर्व विधायक है, वो भी जवाबदेह आदमी है, एक साथ एक विधानसभा में रहे।
मैं उनके से भली भांति परिचित हूँ। पर आप ये एक बात देखिए, सीकर से लेकर जो इनकी सांगानेर तक की यात्रा, उसको मैं भली भांति जानता हूँ। सीकर में चुनाव लड़े, सीकर में हारे, चोमू से लड़े, फिर चोमू से बुरी तरह से हारे, 50,000 वोट से हारे, उसके बाद सांगानेर। तो मेरा ये कहना है कि कहीं ना कहीं
नहीं।
सांगानेर से दो बार जीते हैं, इस बार हरवा रहे हैं आप।
नहीं, दो बार जीते हैं।
तीसरी बार भाई साहब, तीसरी बार जीते हैं।
सुनो मेरा विष्णु जी जब आप बोले थे मैं बिल्कुल
और नहीं
इस बार तो राजस्थान की
चुप था।
भाई साहब, एक मिनट में आपको क्लियर
आप मेरी बात
सबसे बड़ी जीत है,
सा कर दूं,
सुनो,
इस बार तो सबसे बड़ी जीत है।
हार और जीत दूसरी बात है, विचार खत्म करना दूसरी बात है।
आप सुनो, आप जब
हार जीत जनता को कोई काम पसंद नहीं आता तो नहीं करती जनता किसी को पसंद।
बात अपनी बात कह रहे थे तब मैं चुप था।
नहीं, गलत भाई साहब, नहीं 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 भाई साहब, आप चुप थे,
आपको
नहीं ठीक है मुकेश जी, एक तथ्य
लेकिन
अपनी बात कहने का पूरा
है मुकेश जी,
नहीं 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 गलत भाई भाई
अधिकार है। आप
आपसे जानना चाहता हूं, इस बार तो सबसे बड़ी जीत थी राजस्थान में,
बिल्कुल गलत,
नहीं, मेरी बात सुनो। अब आप आइए, माननीय घनश्याम जी तिवारी साहब,
सबसे बड़ी वोटों की जीत थी।
मोदी जी के नाम पे थी।
माननीय घनश्याम जी तिवारी साहब कि अगर उनकी कोई पीड़ा है, माध्यम एक ही नहीं है, केवल एक ही, ऐसा नहीं है कि माननीय वसुंधरा जी ही उनकी समस्या का समाधान है या माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी उनकी समस्या का समाधान।
मैंने पूछा दिल्ली भी जा सकते हैं।
उनको अपनी बात कहने के लिए कई प्लेटफॉर्म है। राजस्थान के प्रभारी पदाधिकारी भी है और उसके बाद में केंद्र में माननीय अमित शाह जी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में विराजमान है, माननीय ओम जी माथुर साहब है जो राजस्थान का प्रतिनिधित्व करते हैं, वो अपनी बात कह सकते हैं। लेकिन जो उनका जिस प्रकार का जो रवैया रहा है वो एक तरह से फ्रस्ट्रेशन वाला रवैया रहा है। और नहीं, मैं आपको बात कह रहा हूँ, नहीं
आप मानते होंगे भाई साहब फ्रस्ट्रेशन, ये कतई फ्रस्ट्रेशन नहीं है, हर कार्यकर्ता के दिल की आवाज है, हर कार्यकर्ता के अंदर तो उनको
एक बार
ये
अपमानित होने की
बोलने दीजिए विष्णु
नहीं देखो विष्णु
बात है।
जी, आप चाहते हैं मैं मौका दूंगा आपको, हम इंटरप्ट ना करें, इनकी बात हो जाए, नहीं तो इस बहस में
जी, अगर मैं वरना फिर मैं भी आपको नहीं बोलने दूंगा। आप मेरी बात सुन लीजिए,
बात बोलने की नहीं है।
उलझ के वक्त जाया करेंगे।
बात मेरी बात सुनिए।
हाँ।
सबसे बड़ी बात यह है कि आप कह रहे हो कि आज जैसा कि मैं तो नहीं मानता हूं, लेकिन अगर आज किसी प्रकार की आप बात कर रहे हो कि 3 साल बाद में Bharatiya Janata Party की सरकार के प्रति कुछ नाराजगी बनी है, पर माननीय घनश्याम जी तिवारी साहब तो पहले दिन से, जब से सरकार बनी है पहले दिन से माननीय वसुंधरा जी के,
घनश्याम जी कह रहे थे कि मैं अपनी लड़ाई नहीं लड़ रहा, मैं उस कार्यकर्ता की लड़ाई लड़ रहा हूं जिसको आपने हाशिए पर रख दिया,
हाँ नहीं, किसी को हमने हाशिए पे नहीं रखा है। हर कार्यकर्ता अपने अपने क्षेत्र में अपने अपने कद के अनुसार कार्य कर रहा है।
और आप उसे फ्रस्ट्रेशन बोल रहे हैं।
हाँ, कार्यकर्ता अपने कद के साथ कार्य कर रहा है। आज उनको मैं बिल्कुल साफ बात कह रहा हूँ, कोई कार्यकर्ता हाशिए पे नहीं है। आज अगर वहां पर धौलपुर में जो कार्य हुआ है वो भी कार्यकर्ताओं को विश्वास में लेकर कार्यकर्ताओं के अनुरोध पे कहा है।
एक सवाल का जवाब दे दीजिए, मैं गिराज जी के पास भी जाना चाहूँगा।
हाँ
क्या BJP का काम नहीं है कि अपने फ्रस्ट्रेटेड जो है या फिर जिनको आप तनाव में बोले, अवसाद में बोले, उन कार्यकर्ताओं को अवसाद से बाहर निकाल के लाए?
अश्वनी जी, सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कहीं कोई बातचीत का रास्ता अपनाना चाहे तो वहां बातचीत हो सकती है, लेकिन शर्तों के ऊपर कोई बातचीत नहीं होगी। वो कहे, अगर वो एक ही बात कहे, भाई साहब मैं
कार्यकर्ता का मान सम्मान बढ़ा दो, हर चीज की बात तैयार, नेतृत्व परिवर्तन कर दो।
नहीं, मैं विष्णु जी मेरी बात सुनो, आपकी शर्तों पे संगठन नहीं चलेगा।
हम तो शुरू से कह रहे हैं भाई साहब, गलत नहीं, हमारी शर्तें नहीं है।
नहीं, आप कह रहे हो नेतृत्व परिवर्तन कर दो, माननीय वसुंधरा राजे के, माननीय वसुंधरा, देखो आप चुप रही है, माननीय वसुंधरा राजे जी के नेतृत्व में, उनके नेतृत्व में 160 विधायक आज भी आस्था के साथ खड़ा है,
हम कह रहे हैं कि जो भ्रष्ट है, जो दीनदयाल जी की विचारधारा खो चुके हैं, उनको party से निकाल दो। भाई साहब गलत, भाई साहब चुप करो, बात बात की बात है। नहीं तो आप उनके नेतृत्व में नहीं है, ये मोदी जी की लहर का नतीजा था जो आज है। आदरणीय
जो भी है, पर
चलिए चलिए मैं
मोदी जी, सम्माननीय
आज भी
आ रहा हूँ।
मोदी जी के नतीजे हैं, उनकी नीतियों का नतीजा भाई साहब।
गिरिराज गर्ग साहब आपके पास आना चाहता हूँ।
160 विधायक उनके ऊपर
नहीं नहीं
गिरिराज
आस्था व्यक्त करके
160
गर्ग साहब, घनश्याम
बैठे।
नहीं, जिसमें 100 तो आपने भाई साहब, कम से कम 200 में से 100 तो आपके विधायक लेन देन के विधायक हैं।
तिवाड़ी के बागी बोलों के पीछे क्या बड़ी वजह है? क्या कारण है कि एक
ये आपका कहना है, ये
मैं कह
निष्ठावान नेता
आपका फ्रस्ट्रेशन है।
रहा हूँ, मैं फ्रस्ट्रेशन
आज party के लिए
एक आदमी
नहीं है,
बगावत खड़ी कर रहा है?
के कहने पर कोई नेतृत्व
चलिए छोड़िए जायसवाल
कार्यकर्ताओं की बात है, कार्यकर्ता की बात कर रहा हूँ।
परिवर्तन नहीं होता है। ये राजस्थान की जनता की आवाज है माननीय वसुंधरा की, कोई
जी आप भी छोड़िए। जायसवाल
जी
दूसरा
जी मौका दूंगा
जी जी जी
नेता नहीं है।
जी।
अपना कद बना के बताइए,
मुकेश जी
जी हाँ,
उसके बाद इतनी बड़ी बात करिए आप।
मान लिया, बिल्कुल BJP का आपने पूरा पक्ष रखा जी।
देखिए अश्वनी जी, ये इनके party का आंतरिक मामला है, लेकिन जैसा
गिरिराज गर्ग साहब, बात विचारधारा पर है जिसकी बार बार दुहाई दी जाती है, Congress के जरिए कोट किया जाता है।
निश्चित रूप से ये आज तक जो है वो विचारधारा के ऊपर बखान करते थे, गुणगान करते थे। आज जो है घनश्याम तिवाड़ी जैसे वरिष्ठ नेता अगर लगातार सरकार के ऊपर, संगठन के ऊपर आरोप लगा रहे हैं और लगातार वो इस बात को कह रहे हैं, और जैसा मुकेश जी ने कहा कार्यकर्ता बहुत संतुष्ट है और अपने स्तर पे काम कर रहा है। आप मुकेश जी, पिछले कुछ समय पहले आपके मंत्रियों को सरकार ने जिलों में भेजा था, 4-5 जिलों की तो मुझे भी जानकारी है, जहां आपके बंद कमरे में कार्यकर्ता ने सरकार का जो रिपोर्ट कार्ड आपके मंत्रियों के सामने पेश किया और ये कहा कि 2013 के चुनाव में जो Congress हारी थी उससे ज़्यादा बुरी तरह से आप हारोगे मंत्री जी, किस गलतफहमी में हो आप। ये आपके कार्यकर्ता ने कहा था बंद कमरे में, हम नहीं कह रहे हैं। और सुनो नहीं सुनो, अरे मीडिया में बताया था ना, ये सब जो है ना, ये सब मीडिया ने बताया था, ये सब मीडिया ने बताया था।
और सीधा आके आपसे कह दिया फिर उन्होंने कि मैं ऐसा कह के आया हूं, नहीं फिर सीधा आपसे आके कह दिया उन्होंने कि हम ऐसा कह के आए। मीडिया ने कुछ
आप ये कह दो कि मीडिया ने गलत बताया, मीडिया हमारे खिलाफ है, आप ये कह दो फिर नहीं, आप
नहीं, ऐसा मीडिया आप मुझे,
आप झुंझुनू का
कुछ तो
आपको मीडिया ने जो बताया वो
जिक्र करें, आप सीकर का जिक्र कर रहे
आप
हमने तो नहीं देखा ऐसा
हैं।
कुछ तो कहो, हैं, आपने नहीं देखा, आपके चश्मा लगा हुआ है, आप नहीं देखोगे हमें।
मीडिया ने कोई बताया। हम कार्यकर्ता नहीं, कार्यकर्ता अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र है।
अच्छा, मुझे आवश्यकता भी नहीं है आपको बताने की और आपको कहने की।
हाँ,
दूसरी बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान के अंदर जिस तरह से भ्रष्टाचार, जिस तरह से जिस आपके सुना,
एक भी उदाहरण प्रस्तुत करो। आज तक आपके
नीचे मंत्री बैठे ऊपर खाना हो रहा है,
अरे मुकेश जी सुनो तो सही,
विधानसभा
इससे बड़ा उदाहरण क्या होगा?
मुकेश जी आप नहीं आप सुनिए, आप सुनिए,
में आपके 21 विधायक है, वे
आप
अरे मुकेश जी आप सुनिए तो सही, आप नहीं आप सुनिए तो सही, नहीं आप सुनना नहीं चाहते, इसका मतलब आपका मन कमजोर है, आपके पास जवाब नहीं, आप सुनना नहीं चाहते।
वो मौन क्यों रहते हैं? 21 विधायक आपके विधानसभा में है, आप वो मौन क्यों रहते हैं? विधानसभा में क्यों नहीं बोलते हैं? नहीं, मैं सुन रहा हूं।
तो आपकी बात मैंने सुनी थी ना, आप सुनिए तो सही, पैशन तो रखिए आप।
हाँ, 21 विधायक आपके हैं विधानसभा में, उठाइए मुद्दा।
मैं बता रहा हूं ना आपको, आप भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, मैं बता रहा हूं ना आपको।
हाँ बताइए।
आपका समय है जब जवाब देना। आप राजस्थान के अंदर आपने 750 खानों का आवंटन किया एक रात के अंदर, जब केंद्र सरकार ने अध्यादेश लिया ही थी और ये था कि खानों का आवंटन जो है वो नियम अनुसार होगा।
जी
आनन फानन में जब Congress ने विरोध किया, सचिन पायलट जी ने सड़कों पे आए, आपने एक रात में उनको कैंसिल किया। 45,000 करोड़ का घोटाला, उसी खान घोटाले में आपके प्रिंसिपल सेक्रेटरी 2.5 करोड़ की रिश्वत लेते हुए जेल जा रहे हैं। ये भ्रष्टाचार नहीं है तो क्या है? आपके पीएचडी के अंदर आपका जितना बड़ा घोटाला हुआ, आपके मंत्री का नहीं नहीं नहीं
नहीं, हम आते हैं कार्यकर्ता की नाराजगी पर आते हैं, इस पर इसी मसले को लेकर कार्यकर्ता
धरती
निश्चित रूप से
नाराज क्यों?
से लेके आकाश तक और आकाश से पाताल तक घोटाला करने वाली Congress घोटाले का आरोप लगा रही है।
इन्होंने जो कहा, ये अरे आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष पकड़े गए, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष Bangaru Lakshman पकड़े गए यार, शर्म करो थोड़ी सी।
कोल घोटाले 2G, 3G, 4G, 5G, 6G, जितने प्रकार के जी है, सारे
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष पकड़े गए और उन्होंने जेल गए, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष
घोटाले जिस Congress ने किए हैं वो इस सरकार
दर्शक
जेल गए यार।
के ऊपर घोटाले
आपका इतिहास है
देख रहे हैं और
का आरोप लगा रही है।
इस बात का, इस बात का इतिहास नहीं है कि आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जेल गए और वो जो पकड़े गए भ्रष्टाचार के अंदर बंगारू लक्ष्मण।
आप समझ सकते हैं कि जब मैं बात विचारधारा की करता हूं तो जो विचारधारा की तस्वीर है दोनों तरफ से किस तरह से निकल कर आ रही है। यह विचारधारा है, इस हमाम में सब नंगे हैं, क्या ऐसा ही है?
आपको तो कहने की मैं कहता हूं शर्म आनी चाहिए कि आपकी party का इतिहास,
अवधेश आकोदिया साहब, अवधेश
ये
राष्ट्रीय अध्यक्ष आपका जेल जा रहा है
आकोदिया साहब आपका रुख करना चाहूंगा मैं।
अरे कोल,
अवधेश आकोदिया
भ्रष्टाचार के अंदर।
जो कोल घोटाले 2G, 3G,
जी, क्या ये तस्वीर है?
आप लाओ तो
4G,
विचारधारा अब गौण हो चुकी है,
सही सामने,
ये सारे
आपने शुरुआत में कहा,
आप एक लाओ ना।
अंदर हुए,
लेकिन मैं आना चाहूंगा
अरे आप 3
अंदर हुए,
आपके पास में, ये दोनों
साल हो गए, एक तो
अंदर
को मैं रोकता हूं।
लाओ, आप एक तो
हुए ना,
मुकेश जी और गिरिराज जी,
लाओ। झूठे आरोप लगा के कब तक जनता को गुमराह करोगे?
अंदर हो चुके हैं, अंदर हो चुके हैं वो।
एक भी नहीं लाए आप 2.5 साल 2.75 साल में।
मुकेश जी और गिरिराज जी प्लीज, मैं आऊंगा आपके पास में, फिर मौका दूंगा बोलने का। जो आक्रोश है निश्चित तौर पर ये क्या विचारधारा की कमी को लेकर है? आकोदिया साहब।
देखिए, ये जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, दोनों दलों में विचारधारा नाम की कोई चीज़ बची नहीं है। दोनों के लिए कह रहा हूं मैं, केवल एक मकसद है, सत्ता तक पहुंचना। अब उस लड़ाई में कई प्रकार के समझौते विचारधारा से करने पड़ते हैं, और जब विचारधारा की बात आती है, जब एक party दूसरे पर निशाना साधती है तो आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ जो Bharatiya Janata Party पर खुद के लोग ही जो आरोप लगा रहे हैं, वो आरोप बहुत गंभीर हैं। देखिए, मैं बात करता हूँ, क्योंकि दो मुद्दों पर अपन बात कर चुके हैं, घनश्याम तिवारी जी की अपन बात करते हैं यदि, तो Bharatiya Janata Party के जो नेता जवाब देते हैं उनकी बातों पर, वो देते हैं कि वो क्यों बोल रहे हैं, जबकि जवाब दिया जाना चाहिए कि वो क्या बोल रहे हैं। उन पर आरोप लगाया जाता है कि वो फ्रस्ट्रेशन में है। देखिए, किसी को मंत्रिमंडल में शामिल करना नहीं करना यह मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है, लेकिन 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 इतना लिहाज तो आपको रखना चाहिए कि कौन नेता किस कद का है और किस किस क्रम का है।
आगे आप मुद्दे पे।
कोई भी इतना वरिष्ठ नेता जब जीतता है तो उस नेता की नहीं, उसके साथ जो कितने कार्यकर्ता जुड़े हुए हैं उन सबको उम्मीद होती है कि उसे कोई पद मिलेगा। यदि पद नहीं मिलता है तो वो नेता नहीं, उसके साथ जो कार्यकर्ता जुड़े हुए हैं वो फ्रस्ट्रेशन में आते हैं। और ये उनके साथ नहीं हो रहा है, सबके साथ हो रहा है। देखिए, महाभारत में वेदव्यास जी ने लिखा है कि वो सभा सभा नहीं है जहां पर अनुभवी लोग नहीं है, और वो अनुभवी लोग अनुभवी लोग नहीं है जो सच नहीं बोलते हैं।
जी
आपको उनके कद का और क्रम का ध्यान रखना चाहिए था, नहीं किया तो पहली बार अनादर आपने किया।
आ रहा हूं सर, आ रहा
अब वो जो बात उठा रहे हैं, केवल आपको उसको फ्रस्ट्रेशन कह के आप उसको शांत नहीं कर सकते।
हूं।
आप फ्रस्ट्रेशन कहते रहेंगे तो इससे party को नुकसान होगा और उनका कद बढ़ेगा। यदि वो फ्रस्ट्रेट हैं तो आप उन्हें party से क्यों नहीं निकालते, आप उनको नोटिस क्यों नहीं देते? जब वो लगातार इतना बोल रहे हैं, उन्होंने एक संगठन खड़ा कर लिया, उस संगठन के लिए वो पूरे प्रदेश में कार्यक्रम कर रहे हैं, तो आप उन पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं? यदि वो अनुशासनहीनता है तो कार्रवाई क्यों नहीं करते?
एक बात उठकर आई थी, मैं अवधेश आकोदिया जी आपसे जानना चाहता हूं, विचारधारा जो BJP की मूल कही जाती है उसी का जिक्र वो कर रहे हैं, तो क्या BJP के लिए मुश्किल है कि दीनदयाल उपाध्याय की जो वाहिनी है उसे और BJP को अलग करके देख ले?
बिल्कुल मुश्किल है। इसलिए मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि Bharatiya Janata Party के नेता घनश्याम तिवाड़ी के मामले में जो जवाब देते हैं वो कहते हैं कि वो क्यों बोल रहे हैं, वो एक जवाब कभी नहीं देते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं।
चलिए इसका जवाब दीजिए, ब्रेक लेता हूं फिर मैं। मुकेश जी।
कुल मिला के ये जैसा आपने बताया है कि कद,
ब्रेक हो गया।
हाँ जी बताएं।
जैसा आपने बताया है कि उनके कद वाली बात है, तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि सर शुरुआत उन्होंने की है। माननीय वसुंधरा राजे जी राजस्थान की दूसरी बार मुख्यमंत्री बनी है, राजस्थान की सर्वमान्य नेता है। उनके ऊपर अनर्गल आरोप लगाना और वो भी सार्वजनिक रूप से प्रेस के बीच में जाके, मीडिया के बीच में जाके, सबसे पहले उन्होंने बोलने की गरिमा को स्वयं ने खंडित किया है। और
गलत है तो नोटिस दो ना भाई साहब, गलत है तो नोटिस दो, आप क्यों रुके पड़े हो, नोटिस दो ना।
उसके बाद में जब मीडिया और पत्रकार Bharatiya Janata Party के वरिष्ठ अन्य नेताओं और मंत्रियों से जब अगर जवाब मांगते हैं, निश्चित रूप से उनको जवाब देना पड़ता है। और सीधा सीधा बात यही है कि गरिमाएं अगर शुरुआत आपकी तरफ से हुई है तो क्रिया की प्रतिक्रिया भी होगी है।
जाहिर है आप सियासत में सुनते रहे, आइडियोलॉजी सबसे बड़ी बात होती है,
आपके मंत्री सीधा कहना कि party से निकालना चाहिए उनको।
नहीं,
विचारधारा सबसे बड़ी बात होती है।
आपका एक नेता ये बात नहीं कह रहा है।
इस विचारधारा का पतन आज राजस्थान की सियासत में कहा और आप देख सकते हैं तस्वीर के इधर, और
आपकी कार्य समिति की मीटिंग हो रही है, उसमें ये प्रस्ताव नहीं आ रहा है,
हमें उनसे इतनी बड़ी कोई पीड़ा नहीं है कि हम उनको party से निकालने की बात करें।
ये तस्वीर दिखाते हुए मैं ब्रेक लेना चाहूंगा।
पीड़ा उनको है, वो चाहे
तीनों नेताओं के रिएक्शन है
फिर आप
छोड़ दे।
ब्रेक के बाद इस पर बात।
क्यों कह रहे हो वो ना वसुंधरा जी का विरोध कर?
देश भर में केवल BJP ऐसी party है जो व्यक्तिपरक ना होकर तत्वपरक है। वहाँ झंडा सर्वोपरि है और बाकी के अंदर वंशानुगत होता है। बाप अगर अध्यक्ष है तो उसका बेटा ही अध्यक्ष बनेगा, लेकिन BJP में अगला अध्यक्ष कौन होगा, अगला प्रधानमंत्री कौन होगा, ये कुछ नहीं पता।
जी बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए, BJP को ये कार्रवाई करनी भी चाहिए और उनकी भी बात पूरी जो राय है उनकी वो भी सुननी चाहिए, ताकि पूरी दोनों पक्षों से बात सुनी जा सके, उसके बाद में कोई फैसला लिया जा सके।